नमस्कार, स्वागत है आपका Live Khabar में। मैं हूँ आपके साथ पूजा झा। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। राज्यसभा में उपसभापति पद के चुनाव का परिणाम घोषित हो चुका है, जिसमें एनडीए की नरेंद्र मोदी सरकार को जीत हासिल हुई है। आपको बता दें कि विपक्ष के सांसद बीके हरिप्रसाद को 20 मतों से शिकस्त देते हुए एनडीए के हरिवंश नारायण पद पर हक जता लिया है। हरिवंश नारायण की इस जीत पर पीएम मोदी ने उन्हें बधाई दी और कहा कि हरिवंश नारायण कलम के धनी हैं, जो पूर्व पीएम चंद्रशेखर के चहेते भी रह चुके हैं। हरिवंश नारायण को कांग्रेस की तरफ से गुलाम नबी आजाद ने भी बधाई दी है। वहीं मराठा आंदोलन रुकने का नाम नहीं ले रहा है। मराठा मोर्चा ने गुरुवार को एक बार फिर भारत बंद का आह्वान किया है। आंदोलन के नेताओं ने कहा कि ये बंद शांतिपूर्ण होगा। हालाँकि इसके बाद भी कुछ इलाकों में रास्ता बंद करने की खबरें आई हैं। इस बार नवी मुंबई और ठाणे को इस बंद से अलग रखा गया है। दरअसल पिछली बार यहाँ के कुछ इलाकों में हिंसा हो गई थी, जबकि एक दूसरे ग्रुप ने कहा कि जब पूरा भारत बंद है तो फिर नवी मुंबई और ठाणे को क्यों अलग रखा जाए। वहीं महाराष्ट्र सरकार में सिनेमाघरों और मल्टीप्लेक्स में मनमाने दामों पर बिकने वाली खाने पीने की चीजों को लेकर कई दिनों से बवाल हो रहा था, जिसकी सुनवाई बॉम्बे हाईकोर्ट में चल रही थी, जिसमें कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को फटकार लगाई और जवाब मांगा कि मल्टीप्लेक्स में बाहर से खाना ले जाना सुरक्षा के लिहाज से खतरा कैसे है। कोर्ट ने कहा कि जब विमानों में लोग घर से खाना ले जा सकते हैं तो सिनेमाघरों में क्यों नहीं। पानी की सुविधा मुफ्त उपलब्ध है। साथ ही मल्टीप्लेक्स के अंदर बेचे जाने वाले सभी प्रकार की खाने वाली चीजों के दाम 20 फीसदी तक घटा दिए गए हैं। वहीं कोर्ट ने इस पर मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन को फटकार लगाई और कहा कि आपका काम सिर्फ लोगों को फिल्में दिखाना है, खाना बेचना नहीं। राज्यसभा उपसभापति चुनाव के नतीजे घोषित हो चुके हैं, जिसमें हरिवंश नारायण को जीत हासिल हुई है। वहीं दूसरी तरफ कल तक जो आम आदमी पार्टी कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का समर्थन कर रही थी, जिसके अब सुर बदलते दिख रहे हैं। पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेस के रवैये को देखते हुए हमने राज्यसभा के उपसभापति के लिए वोटिंग से बचने का फैसला किया है। साथ ही उन्होंने कहा कि विपक्षी एकता में कांग्रेस सबसे बड़ी बाधा है। भले ही सरकार ने एससी एसटी अत्याचार निवारण संशोधन अधिनियम बिल लोकसभा में पेश कर दिया हो, लेकिन इसके बावजूद कई दलित संगठनों ने आज भारत बंद का ऐलान किया है, जिसके चलते यूपी में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है।
साथ ही रेलवे, हवाई अड्डों, प्रमुख धार्मिक स्थलों पर सुरक्षा के कड़े इंतज़ाम किए गए हैं। ये दलित समुदाय के लोग अपनी मांगों को लेकर केंद्र सरकार पर दबाव डाल रहे हैं और अपना संदेश सरकार तक पहुँचाने के लिए सड़कों, बाजारों में रैलियाँ और प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं भारत बंद को देखते हुए मध्य प्रदेश में भी पुलिस हाई अलर्ट पर है। आपको बता दें कि पिछली बार दलित संगठनों के भारत बंद के दौरान मध्य प्रदेश के भिंड सहित कुछ इलाकों में भारी हिंसा हुई थी, जिसके चलते प्रशासन ने धारा 144 लगा दी थी। खबरों में फ़िलहाल इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए Live Khabar.